हेलो फ्रेंड्स वेदम कॉंपरिटिटिव क्लासेज में आपका स्वागत है आज के इस लेक्शर में हम स्पीड डिस्टंस और टाइम के बारे में ही पढ़ने वाले हैं और जो लोग पहली बार हमारा ये वीडियो देख रहे हैं वो सबसे पहले जाके स्पीड टाइम और डि डिटेल समझ में आएगा तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले कुश्चन से एक आदमी 10 गंटे में अपनी यात्रा पूरी करता है वह यात्रा का प्रत्रम भाग 21 किलो मीटर पति गंटे की रफतार से और 6 आधा भाग 24 किलो मीटर पतिगंटे की रफतार से त एक व्यक्ति 10 गंटे में यातरा पूरी करता है total time इससे है पहले प्रत्रम फ़में प सौल्ड करोग कि वह देखना है आपको आप को आज सबाप तो मुझे दिया गया लिए है pair ने लिए त्स हे प्रत्रा के रिकश्चर बात्याक T1, second T2, T1 plus T2 बराबर अगर आप देखोगे तो आपको कितना दिया है, कुल समय, 10 गंदे, 10 hours दिया हुए है, है ना, T1 plus T2, लेकिन यहाँ पर अब हमें और क्या दिया है, आपको दी गही है, speed, speed, तो मैं लिख लेता हूँ, speed, S1 आपको दिया है, 21 km पर आर, और अगर मैं S2 देखोँ, तो 24 km पर आर, अब इस पर बेस हमें करना है solution, तो कैसे करेंगे, अब यहाँ पर और कोई data है, क्या हम से पूछा गया, distance, generally हम distance के लिए क्या करते हैं, अगर हम देखें तो, speed पर आपको distance upon time, distance जो अब हमारा है यहाँ पर, वो distance कैसे निकल सकता है, अगर हमें speed पर देदिया है, या तो हमें average speed पता होती है इनकी, और time पता होता तो हम कर लेते, लेकिन ऐसा आप कभी भी मत करना, कि speed का निकाल दो, average, है ना, कि आपने speed को जोड़ा और speed निकाल लिया और फिर उस हिसाब से क्या कर लिया, time को भी आपने distance के तोर पर कर लिया, ऐसा बिलकुल भी आप नहीं करेंगे, देखिए इसे हम कैसे करते हैं, आज हम देखते हैं, यहाँ पर, मैं T1 की जिगह पर, यह question जो है ना, हमेशा ऐसे ही करने है, जिसमें आपको कुल समय, या difference भी दिया हो, T1, T2 तो आपके पास है नहीं, आप क्या कर सकते हैं, इसको लिख सकते हो, D upon आपको distance ही निकालनी है, D upon, अगर मैं यहाँ पर distance भी ले लेते हैं, चलो, distance बरावर कितना, X, distance कितनी लिए, friends मैंने, X, और अगर मैं X लेता हूँ, तो मैंने, पहला जो मेरा part होगा, D1, वो क्या होगा, X by 2, और D2 भी कितना होगा, second part, X by 2, तो अब मुझे यहाँ पर solution का, तो यहाँ पर क्या लिख सकता है, distance upon speed, तो D1 upon S1 plus D2 upon S2, लिख सकता हूँ, इनके प्लेस पर बिलकुल लिख सकता हो, यह चीज को, है न, बिलकुल यह formula आर सकता है, क्योंकि इस सरे place के, यहाँ पर तो 10 RC रहने हैं, है न, अब यहाँ पर कुछ नहीं है, अब आपको क्य का देखने हैं, यहाँ पर distance, distance कितनी दिये, D1 अगर आप देखो तो X by 2 upon S1, S1 कितना 21, plus X by 2 upon 24, इक्वल में कितना हो गया, 10, आप ऐसा बिलकुल मत करना कि आपने लिए 10 घंटे और 21 upon 24 का average निकाल आए, कि speed बना और इसे total time को ले लिया, और दोनों का multiply करके निकाल दिया, आपका विलकुल answer, विलकुल गलत आएगा, देखते हैं कैसे गलत आएगा, अभी आप देख लीज़ेगा, मैं आपको बताऊंगा अभी कहा गलती होती है, X upon 42, plus X upon 48, इक्वल में आपको कितना दिया है, 10 hours, वो आपका चली रहा है, अब यहाँ पर और क्या कह सकते हैं, LCM ले लेते हैं इसका, है न, LCM ले लेते हैं, चलो, 42 और 48 का LCM ले लेते हैं, लेकिन इसमें कुछ common आ सकता है क्या पहले बाहर, हाँ, 1 by 6 common आ सकता है, 1 by 6 मैंने common लिया यहाँ, ठीक है, 1 by 6 common ले लिया, तो X by 7, plus X by 8, बराबर 10, अब यहाँ पर क्या होगा, 6 कहा चलेगा, उस 7X plus 56, बराबर 6 वहाँ गया, तो कितना हो गया, 60, यहाँ पर कितना हो गया, 60, अब आपको यहाँ पर solution करना है, तो देख लेते हैं, आप आगे का कैसे होगा, 15X बराबर क्या हो जाएगा, 60 into 56, cancel किया, 4, multiply करो 56 का 4 में, तो आप यह multiply भी बहुत असानी से कर सकते हो, कैसे करो 6 जैसा हो सकता है, क्या, 50 plus 6 भी 56 होता है, तो पहले आप 50 का 4 में करो, बचा कितना 6, 6 4s है, 24, 200 वो 24, 224, तो यह जो है method जो मैं बता भी जो कहूं, वीडियो भी इस पर upload, इस पर आप लोग कैलकुलेशन पर मेहनत करें, 224, यह है आपका actual answer, अच्छा अब यहाँ पर अगर अगर देखा जा, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि मैंने बोला, 21, 24 इसका average क्यों निकला, और normal जो आप करते, कि इन दोनों को जोड़ते, है ना, और 2 से डिवाइड कर देदे, 21 plus, अब आप बोलते हैं, मेरे पास तो speed भी आ गई, और time दिया था, तो अब मैं speed into time करूँगा, तो आप 10 into, आप कहा था, जो की, गलत होता, जो की क्या होता, फ्रेंक्स, बिलकुल गलत होता, तो आपको यही ध्यान देना है, याद रखो, कभी भी आप ऐसे नहीं करोगे कि जोड़ के time को, average speed को जोड़ कर निकाल दो, तो की, आप जो distance ले रहे हो, है न, उसके लिए time अलग-अलग होगा, है न, time क्या होगा, अलग-अलग, time समान नहीं है इनके लिए, अगर 21 km की रफ्तार से उसने आधी दूरी तैय करी, तब सम पर 24 km पर आर के distance, जब उसने same distance तैय करी थी, ठीक है, तो यहाँ पर आप बिलकुल average नहीं निकाल सकते, दो का भाग करके, average speed का formula अलग होता है, वो apply जरूर कर सकते हो, आप अगर distance same हो तो, वो हम कुछ आने वाले questions में पढ़ेंगे, चलिए I hope आपको यह बिलकुल समझ में आयोगा detail में, अब अगले question पर हम move करते है, दो rail गाडियों की चालो का अनुपात 7 अनुपात 8 है, यदि दूसरी rail गाडी 4 गंटे में 400 km की दूरी तै करती है, तो पहली rail गाडी की चाल बताओ, बहुत simple सा question है, अगर हम करना चाहें तो बहुत असान है, देख लेते हैं, आ आपको पहली rail गाडी और दूसरी rail गाडी की चालो के बीच अनुपात कितना दिया है, 7 अनुपात 8 यही दिया हुआ है, यदि दूसरी rail गाडी, देखी आपको आप क्या दिया है, यदि दूसरी rail गाडी मतलब आपको दिया है, दूसरी rail गाडी के बारे में, दूसरी rail गा सि हमिमें उला फो मिष Richt लाँ उडाँ सो अपॉन 4 पूच अ ं 100 km अब तो यहां वाप को क्या निकालना विल्कुल आपको सब्सक्राइब कि जा रहे तो आपको क्या निकालना है और इस वन की स्पीड क्या थी तो पहले तो एस्वन क्या वज़ागा है 7x km पर S2 क्या हो जाएगा कहां से ratio थे ratio से जैसे ही हम कोई भी value अलग करता है x के साथ उसे लिख देते है common factor रहता है अब S2 आपको पता है 8x है 100 में divide करो 12.5 km पर 7x S1 निकालना था 7 into आपकी speed क्या हो गई यहाँ पर 87.5 km पर बहुत असानी से question solve आपको यह बिल्कुल अच्छे से detail में समझ में आ गया होगा एक आदमी यात्रा में 160 km की दूरी 64 km पर आर की रफतार से ततापुना 160 km की दूरी 160 km की distance 80 km पर आर की रफतार से तै करता है यात्रा के प्रतम 320 km की औसत गती या औसत चाल बताएं तो बहुत आसान question है पहले तो मैं आपको बताऊँगा जब भी average speed आया तो आपको अगर speed पता है लेकिन distance क्या होनी चीए हमिशा से मतलब या तो मैं 100 km जा रहा हूँ तो अगली बार भी जो distance हो 100 km की हो या तो मैं यहां से एक particular point तक जाता हूँ और वापस आता हूँ तो जाते समय की speed होगी उस point तक और आते समय लेकिन distance क्या होगी सेम होगी उसी पर यह जो मैं trick आपको बता रहा हूँ वो लगेगी यहां पर ठीक है जो अब formula यहां पर लगने वाला ठीक है तो average speed का formula जो होता है वो होता है 2xy यहां पर x को और y को क्या बोला गया है दो अलग-अलग speed लेकिन distances हैं दोनों की से यह question हमें दिया गया था हम इसी में put कर लेता है 2 into 64 into 80 64 plus 80 x, y में कुछ भी कोई भी speed 64, 80 किसी को भी ले सकता अब यहां पर 2 into 64 into 80, 144 अब यहां पर अगर हम देखें तो उपर नीचे किस से cancel हो सकता है क्या ही 8 से? 8 से cancel कर लेते हैं यहां पर है न? मिल्कुल देख लेते हैं 8 से cancel हो रहा है यह 8 times गया और यहां पर अगर हम देखेंगे तो यह कितने times जाएगा आपका? 18 times फिर यहां पर अगर आपने देखा तो यह कितने times जाएगा? आपका क्या हो जाएगा? 71.1 फिर कितना बचा? 1 तो 71.1 kilometer पर और individually हम गलती क्या करते हैं आप पर? हम गलती ऐसे कर देते हैं friends हम कुछ नहीं करते हैं दोनों को जोड़ देते हैं और दोसे भाग कर देते हैं देखो बिलकुल गलत हो जाएगा यह अगर ऐसा करोगे आप तो कि अगर distances same है speed अलग-अलग तो time तो कुछ अलग-अलग लगेगा दोनों को तो कहां से आप दोनों को जोड़के 2 से भाग करके एक speed बता सकते हो तो आप हमेशा याद रखना कभी भी दो speed को जोड़के average उसका 2 से और संख्या गिन के भाग करने से नहीं आएगा जब तक की समय अगर देखो speed बराबर है distance बराबर है तब बात अलग हो जाती अगर distance same है पर speed अलग-अलग तो जोड़के कभी भी आपका average नहीं निकलेगा जोड़कर दो से डिवाइड करके तीन से डिवाइड करके जो average के formula से नहीं निकलेगा उसके लिए आपको यही formula लगाना पड़ेगा जो इससे हमारा यह answer आ गया है hope आपको बिल्कुल clear हो गया होगा आने वाले कुछ lectures में हम और भी deeply पढ़ेंगे और कुछ अलग तरह की question discuss करेंगे और जो आपका SBA PO clear का आने वाला है उसके लिए special classes हम start करने वाले है तो आप लोग हमें चल से चल जॉइन करिये और जिन्हों ने अब तक जॉइन नहीं करा है वो प्लीज हमारा चनल सब्सक्राइब करें जिससे ताकी जिससे आपके पास continuous update आ सके थैंक यू वो वाचिंग एस फैंग करने जॉइन वाचिंग जॉइन नहीं था तक जॉइन नहीं करें जॉइन आपके लिए